हेलो एवरीवन, आज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि Area Moment Method जो है वो कौन सा मेथड है और हम लोग इसको कहाँ पे अप्लाई करते हैं और अप्लाई करने के बाद हमें ये सीखेंगे कि इस मेथड को हम लोग कहाँ कहाँ पे जो है उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे ही आप देखते हैं ये क्या है, Area Moment Method, मतलब मोमेंट बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का क्या निकाल दीजिए आप, एरिया। ठीक है, तो अगर आप उसका एरिया निकाल देंगे तो वहाँ पे क्या आ जाएगा आपका स्लोप और डिफ्लेक्शन का वैल्यू जो है वहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, यही चीज़ यहाँ पे समझेंगे कि सिंपल कुछ नहीं है, कोई भी स्पैन का भी जो दिया हो, कोई भी span simply supported, fix support, जो भी अगर जिस तरह का भी स्पैन कंडीशन हो, अगर हम लोग जो है उसमें क्या कर देंगे, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम पहले ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले क्या ड्रॉ करेंगे उसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। अगर आप उसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बना लेते हैं तो उसके बाद जो है आप जो है उसका हम लोग क्या करेंगे, उसका एरिया निकाल देंगे तो हम लोग क्या निकल जाएगा, स्लोप और डिफ्लेक्शन का वैल्यू। ठीक है, तो इसमें सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है यहाँ पे कंसिडर करने वाला है वो ये बेसिक तीन पॉइंट्स है जिसको हम लोग को क्या करना है, ध्यान देना है। तो सबसे पहला क्या है, this method is suitable for both prismatic and non prismatic beam. ठीक है, प्रिज्मेटिक बीम और नॉन प्रिज्मेटिक बीम हमने पहले ही आपको समझा रखा है। ठीक है, तो प्रिज्मेटिक बीम क्या होता है, जो कि अगर थ्रू आउट द लेंथ क्या हो रहा है, उसका विड्थ और डेप्थ जो है चेंज नहीं हो रहा है, वो क्या होगा, प्रिज्मेटिक बीम। कोई भी स्पैन में जो है थ्रू आउट द लेंथ की बात करें तो डेप्थ जो है चेंज नहीं हो रहे हैं, it means that वो क्या है, एक प्रिज्मेटिक बीम है। जब भी हम बात करें नॉन प्रिज्मेटिक बीम की तो थ्रू आउट द लेंथ जो है हम लोग का जो डेप्थ जो है वो कहीं पे भी वेरी कर सकता है, तो वो क्या होगा वहाँ पे, नॉन प्रिज्मेटिक बीम। लेकिन ये हम लोग उस बीम में भी क्या लगा सकते हैं, area moment method to find out slope and deflection. ठीक है, तो सेकंड पॉइंट पे आते हैं, उस पर क्या लिखा है, continuity of slope is assumed in this method, therefore this method is not suitable when slope change suddenly. ठीक है, जैसे कोई भी स्लोप है dy upon D x जो है स्लोप है, मान लीजिए कोई बेंडिंग मोमेंट जो है डायग्राम है, ठीक है, ये बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, ठीक है, तो यहाँ पे जो है स्लोप सडनली चेंज नहीं हो रहा। ठीक है, हम लोग जब भी बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाएंगे तो उसके बाद ये सब बातें यहाँ पे क्या रखना है, ध्यान में रखना है कि जो स्लोप है वो क्या हो, कंटिन्यूटी जो है उसकी बनी रहे। ठीक है, कहीं पे भी जो है सडन चेंज ना हो। हम लोग सडन चेंज के लिए और एक बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो है यहाँ पे ले सकते हैं समझने के लिए बस। जैसे कि ये देखिए, सडनली चेंज हो रहा है क्या? देखिए यहाँ पे क्या हो गया, सडनली चेंज। दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे क्या है, सडनली जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, चेंज। देखिए यहाँ से आया और ये क्या हो गया यहाँ पे, सडनली चेंज, ठीक है। तो सडनली चेंज जहाँ पे होगा वहाँ पे हम लोग Area Moment Method को अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। सेकंड पॉइंट आप लोग जो है समझ गए होंगे। तो उसके बाद आते हैं जो थर्ड पॉइंट है, क्या है, it is suitable when area and C G of M by E I diagram can be found easily. हमने एक एग्जांपल ले लिया, चलिए कोई M by E I diagram है, ठीक है। ये क्या है, M by E I diagram समझ सकते हैं, एम बाई ई आई, ठीक है। ये थ्रू आउट द लेंथ क्या है यहाँ पे, एल। तो जैसे ही इसकी बात करें तो यहाँ पे क्या है, इसका सी जी फाइंड आउट करना जो है आसान है, है कि नहीं। यहाँ पे सी जी भी फाइंड करना आसान है, यहाँ पे एरिया भी आपका फाइंड करना आसान है। तो वहाँ पे क्या हम लोग लगा सकते हैं, Area Moment Method, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जो लिखा हुआ है ये term and point of zero slope and zero deflection is known, ठीक है। तो जो भी जैसे कि बेंडिंग मोमेंट डायग्राम हम बना रहे हैं तो वो एक कंडीशन एक स्पैन के लिए होगा। तो जब भी स्पैन के लिए होगा तो स्पैन के हम लोग को क्या होना चाहिए, कंडीशंस पता होने चाहिए। इसके पहले वाले वीडियो में हम बात कर चुके हैं कि कंडीशंस जो है हम लोगों का पता है। जैसे कि सिंपली सपोर्टेड बीम है, जैसे कि हम यहाँ पे बनाते हैं क्या, सिंपली सपोर्टेड बीम बनाते हैं। ये कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है, ठीक है। अगर सिंपली सपोर्टेड बीम है, अगर देखेंगे सिंपली सपोर्टेड, तो अगर वो डिफ्लेक्ट होने की कोशिश करेगा तो वो कुछ इस तरह होगा, ठीक है। अगर हम सपोर्ट के पास की बात करें at point A and at point B, यहाँ पे क्या आएंगे, स्लोप आएंगे, है कि नहीं, यहाँ पे आएंगे स्लोप। तो वो वही कहना चाह रहा है कि अगर स्पैन में हम लोगों का कहाँ पता होना चाहिए, कहाँ पे, पॉइंट ऑफ ज़ीरो स्लोप। अच्छा, यहाँ पे तो कुछ स्लोप का वैल्यू आ रहा है, एट पॉइंट ए की बात करें एंड एट पॉइंट बी, अगर हम बात करें ज़ीरो स्लोप की तो वो at point C at something mid पे आएगा। अगर ये एल डिस्टेंस है तो एल बाई टू पे है कि नहीं, यहाँ पे क्या हो जाएंगे, ज़ीरो, है कि नहीं, मिड ऑफ द स्पैन, इस जगह पे जो है यहाँ पे स्पैन क्या हो जाएंगे, यहाँ पे ज़ीरो हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे यहाँ पे, स्लोप ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद इसी एग्जांपल को हम अगर कंसिडर करें तो एंड ज़ीरो डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन कहाँ पे ज़ीरो है ये हम लोगों को पता होना चाहिए।
इन दिस केस डिफ्लेक्शन कहाँ पे ज़ीरो है? एट पॉइंट ए अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे क्या है, डिफ्लेक्शन ज़ीरो, लेकिन उस जगह पे क्या आ रहे हैं, स्लोप तो आ रहे हैं, लेकिन हम लोगों को ये दो पॉइंट पता होना बहुत ज़रूरी है। कौन सा? The point of zero slope and zero deflection is known. हमें पता होना चाहिए कि कौन से पॉइंट पे ज़ीरो स्लोप है और कौन से पॉइंट पे ज़ीरो डिफ्लेक्शन है, तभी हम लोग क्या बता पाएंगे उसका स्लोप और डिफ्लेक्शन जहाँ पे भी हमें निकालना हो by using area moment method. ठीक है, अगर आपको ये वीडियो समझ में आ गया, अगर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.